नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल। दोस्तों, अगर आप Moto Edge 40 या Moto Edge 40 Neo use करते हो और अगर आपको लगता है कि आपके फोन में बैटरी बैकअप काफी कम मिल रहा है, जरूरत से ज्यादा बैटरी यूज हो रही है, तो ऐसे में अगर आप चाहते हो आपके फोन में बैटरी बैकअप बेहतर मिले, अगर आप अपने फोन में बैटरी को सेव करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये टेन सेटिंग्स। इन सभी टेन सेटिंग्स को चेंज करने के बाद आपको काफी बेहतर बैटरी बैकअप मिलेगा आपके फोन में। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी टेन सेटिंग्स को वन बाय वन। जैसे कि आपको पता होगा ये एक फाइव जी फोन है और आप अपने फोन में फाइव जी का यूज भी करते होंगे, लेकिन फाइव जी अभी भी ट्रायल फेस में है, फाइव जी अभी भी स्टेबल नहीं है। तो ऐसे में फाइव जी का यूज करने पे बैटरी ज्यादा यूज होती है, इसलिए आपको ऑल the time five G का यूज नहीं करना है। जब जरूरत हो तभी आपको इसे यूज करना है। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नेटवर्क में, मोबाइल नेटवर्क में, और यहाँ पे होगा प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप। इस पे टैप करके आपको सेट करना है एलटीई पे, मतलब कि फोर जी पे। लेकिन जब आपको लगता है कि मुझे फाइव जी का यूज करना है तो आप इसे सेट कर सकते हो जब चाहे तब फाइव जी पे। इसके अलावा अगर आप जाओगे बैक तो यहाँ पे है वाईफाई और यहाँ पे है नेटवर्क प्रेफरेंसेस, इस पे टैप कीजिए और ये जो ऑप्शन है नोटिफाई फॉर पब्लिक नेटवर्क, आपको इसे भी ऑफ करना है। अगर आप इसे ऑन रखोगे और ऐसे में अगर आपने वाईफाई को ऑफ किया है फिर भी आपके फोन में पब्लिक वाईफाई के लिए स्कैनिंग होती रहेगी। स्कैनिंग होगी मतलब कि बैटरी यूज होगी, इसलिए आपको इसे ऑफ करना है। इस फोन में आपको मिलता है एनएफसी का सपोर्ट। अगर आप जाओगे क्विक टोगल में तो यहाँ पे एनएफसी का टोगल इनेबल नहीं किया गया है। आपको पेंसिल के आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे होगा एनएफसी, आपको इस पे लॉन्ग टैप करके ऊपर में ट्रैक करना है। बैक जाओगे तो आप देखोगे यहाँ पे मिलता है आपको एनएफसी का टोगल, लेकिन ये बाय डिफॉल्ट ऑन किया गया है, आपको इसे ऑफ करना है। एनएफसी को अगर आप ऑल the time on रखोगे तो बैटरी ज्यादा यूज होगी, इसलिए जब यूज करना है तभी आपको इसे ऑन करना है। आपके फोन में कई सारी सेटिंग्स और सर्विसेज है जो बैकग्राउंड में रन होती है ऑल the time और जिसके कारण बैटरी ज्यादा यूज होती है। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, गूगल में, डिवाइसेस एंड शेयरिंग में, डिवाइसेस में और यहाँ पे होगा scan for near by devices, इसे ऑफ कीजिए। अगर आप इसे ऑन रखोगे तो आपके फोन के अराउंड में जो भी डिवाइसेस है जिसमें वाईफाई ब्लूटूथ ऑन है तो ऐसे डिवाइस को आपका फोन स्कैन करता रहेगा, इसलिए इसे ऑफ करना है। इसके बाद जाइए नियर बाय शेयर में और यहाँ पे होगा डिवाइस विजिबिलिटी, इसे भी ऑफ कीजिए। नियर बाय शेयर का आप ऑल the time use नहीं करते, इसलिए आपको इसे ऑल the time भी ऑन नहीं रखना है। इसे भी अगर आप ऑन रखोगे तो बैकग्राउंड में स्कैनिंग होती रहेगी डिवाइस के लिए। तो अगर आपको लगता है कि मुझे नियर बाय शेयर का यूज करना है तो आपको जाना है क्विक टोगल में और यहाँ पे होगा नियर बाय शेयर, आपको इसे यूज करना है जब चाहे तब। आप देख सकते हो लॉन्ग टैप कीजिए और फिर आप यहाँ से इसे ऑन कर सकते हो जरूरत पड़ने पे। इसके बाद जाइए बैक और यहाँ पे ऊपर में आपको थ्री डॉट पे टैप करना है, यहाँ पे होगा यूसेज एंड डायग्नोस्टिक्स, इस पे टैप कीजिए और आपको इसे भी ऑफ करना है। तो अगर आप इसे ऑन रखोगे तो आप अपने फोन को किस तरीके से यूज करते हो तो आपका यूसेज पैटर्न सेंड होगा गूगल को, तो बैकग्राउंड में आपका डेटा कलेक्शन होगा और सेंडिंग होगा, आपको पता चले बिना ये सब कुछ होता रहेगा आपके फोन में ऑल the time, जिससे बैटरी ज्यादा यूज होगी, इसलिए आपको इसे ऑफ करना है। अगर आप चाहते हो वाईफाई यूज करने पे बैटरी ज्यादा यूज ना हो तो आपको वाईफाई के लिए एक सेटिंग्स को ऑन करना है। आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट फोन में और नीचे होगा बिल्ड नंबर, आपको इस पर लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, one two three four five six seven.
अपना पिन एंटर कीजिए, फिर बैक आइए, सिस्टम में जाइए और यहाँ पे होगा नया ऑप्शन डेवलपर ऑप्शंस, इसे ओपन कीजिए और फिर आपको नीचे आना है और यहाँ पे होगा Wi-Fi Scan Throttling, ये रहा Wi-Fi Scan Throttling, आपको इसे ऑन करना है। इसे ऑन करोगे तो वाईफाई यूज करने के दौरान बैटरी काफी कम यूज होगी। इसके अलावा आपको जाना है सेटिंग्स में, बैटरी में और यहाँ पे होगा Adaptive Battery, आपको इसे ऑन करना है। अगर आप इसे ऑन करोगे तो जो भी ऐप्स आप ज्यादातर यूज नहीं करते उन ऐप्स की जो बैकग्राउंड एक्टिविटी है उससे लिमिट किया जाएगा, ताकि ऐसे ऐप्स आपके फोन में ज्यादा बैटरी यूज ना कर सके बैकग्राउंड में। इसके अलावा अगर आप जाओगे बैक तो यहाँ पे है improve the battery while inactive, आपको इसे भी ऑन करना है। तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपका फोन आप कौन से टाइम के लिए यूज नहीं करते, आपका जो यूसेज पैटर्न है उसे लर्न किया जाएगा। तो उस टाइम के दौरान जो भी ऐप्स बैकग्राउंड में रन कर रहे हैं उनकी एक्टिविटी को लिमिट किया जाएगा ताकि बैकग्राउंड में ज्यादा बैटरी यूज ना कर सके, इसलिए आपको इसे ऑन करना है। इसके अलावा ऊपर में है Background App Use का ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए। सबसे पहले तो आपको इस टॉगल को ऑन करना है, अगर ये ऑफ होता है तो इसे ऑन कीजिए और यहाँ पे है always allow, don't allow, smart use, आपको don't allow पे टैप करना है। प्लस के साइन पे टैप कीजिए। अब इनमें से आपको ऐसे ऐप्स को ऑन करना है जो आप नहीं चाहते कि बैकग्राउंड में रन करे, बैकग्राउंड में कोई भी एक्टिविटी करे। जैसे कि मान लीजिए मैंने ऑन किया है अमेजॉन, फेसबुक, फ्लिपकार्ट, इंस्टाग्राम। इसके बाद आपको टिक करना है। तो मान लीजिए आप अमेजॉन को ओपन करते हो और बाद में इसे क्लोज करते हो इस तरीके से। अब क्लोज होने पे ये जो ऐप है बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा, तो ऐसे में इसके कारण बैटरी यूज नहीं होगी बैकग्राउंड में। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे सिलेक्टिव ऐप्स को ऐड कर सकते हो। जैसे कि आपको पता होगा इस फोन में आपको मिलता है एज लाइटिंग का फीचर, मतलब कि कोई भी कॉल आएगा, कोई भी मैसेज आएगा तो आपको मिलेगा एज लाइटिंग इफेक्ट। जितने ज्यादा मैसेज आएंगे उतनी बार आपके फोन में एज लाइटिंग शो करेगा और जितनी बार एज लाइटिंग शो होगा उतनी ज्यादा Battery Drain होगी आपके फोन में। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, पर्सनलाइज पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा नीचे एज लाइट, इस पे टैप कीजिए। तो यहाँ पे है कॉल, अलार्म और नोटिफिकेशन। तो आपको मैसेज के लिए ऑफ करना है तो इसे ऑफ कीजिए, कॉल के लिए आप यूज कर सकते हो। हालांकि आपको इसे यूज नहीं करना है तो सभी को ऑफ कीजिए। हालांकि अगर आपको इसे यूज करना है तो नीचे यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है शेड्यूल का, तो शेड्यूल को ऑन कीजिए और जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान एज लाइटिंग काम नहीं करेगा। तो रात में अगर आप चाहते हो आपके फोन में एज लाइटिंग काम ना करे तो आपको यहाँ पे टाइम सेट करना मैं चाहता हूँ रात के साढ़े बारह से लेकर सुबह के सात बजे तक एज लाइटिंग काम ना करें, तो आपको इस तरीके से टाइम सेट करना है। इसके अलावा आपने ऑन रखा होगा वेक फॉर नोटिफिकेशन, मतलब कि जब भी आपके फोन में नोटिफिकेशन आएगी तो आपके फोन में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। मान लीजिए आपके फोन में दिन भर में सौ मैसेज आते हैं तो आपके फोन का डिस्प्ले सौ बार ऑन होगा, तो ऐसे में बैटरी ज्यादा यूज होगी, इसलिए आपको इसे लिमिट करना है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, होम एंड लॉक स्क्रीन में, लॉक स्क्रीन में और यहाँ पे होगा Wake Screen For Notification, आपको इसे ऑफ करना है। अगर आप एज लाइटिंग को यूज करते हो तो आपको इसे ऑफ करना है, अगर आप इसे ऑन करते हो तो आपको एज लाइटिंग को ऑफ करना है। दोनों में से एक यूज करिए। मेरे हिसाब से आप एज लाइटिंग को ऑन कर सकते हो, हालांकि आपको इसे फिर ऑफ ही रखना है। आपके फोन में जब डिस्प्ले ऑन होता है तो तब ज्यादा बैटरी यूज होती है कंपेयर टू एज लाइटिंग।
आपने अपने फोन में कई सारे ऐप्स को डाउनलोड किया होगा, लेकिन अगर आप चाहते हो कुछ पर्टिकुलर ऐप्स आपके फोन में बैकग्राउंड में एक्टिविटी ना करें तो आप ऐसे ऐप्स के लिए बैकग्राउंड एक्टिविटी को ब्लॉक कर सकते हो ताकि वो जो ऐप्स है बैकग्राउंड में कोई भी बैटरी यूज ना करे। तो आपको उस पर्टिकुलर ऐप पे लॉन्ग टैप करना है, फिर ऐप इन्फो पे टैप करना है या आई पे टैप करना है और यहाँ पे होगा बैटरी का ऑप्शन, ऐप बैटरी यूसेज, इस पे टैप कीजिए और आपको सेट करना है रेस्ट्रिक्टेड पे। इसे ऑन करने पे जो ऐप होगा बैकग्राउंड में एक्टिविटी नहीं करेगा, मतलब कि बैकग्राउंड में बैटरी यूज नहीं कर पाएगा ये ऐप। तो ऐसे ही आपको जिन किसी ऐप्स के लिए इस सेटिंग्स को ऑन करना है आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है, आई पे या फिर ऐप इन्फो पे टैप करना है, ऐप बैटरी यूसेज और आपको सेट करना है रेस्ट्रिक्टेड पे। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं अगर आप उन्हें क्लोज करोगे फिर भी बैकग्राउंड में डेटा यूज करते रहेंगे। तो अगर आप चाहते हो कोई भी ऐप बैकग्राउंड में डेटा यूज ना कर पाए तो आप जो बैकग्राउंड की डेटा यूसेज है उसे ब्लॉक कर सकते हो। आपको किसी भी ऐप पे लॉन्ग टैप करना है, फिर आई पे या फिर ऐप इन्फो पे टैप करना है, यहाँ पे होगा mobile data and WiFi, tap कीजिए और ये रहा Background Data, आपको इसे ऑफ करना है। तो ये जो ऐप है अब बैकग्राउंड में डेटा यूज नहीं कर पाएगा, फिर चाहे वाईफाई हो या मोबाइल डेटा। सेम तरीके से अगर आप बात करेंगे किसी भी ऐप की तो आपको इस पर लॉन्ग टैप करना है, ऐप पे टैप कीजिए और यहाँ पे मोबाइल डेटा टैप कीजिए और आपको इसे ऑफ करना है Background Data. मतलब कि ऐसे ऐप्स को जब आप ओपन करोगे तब भी डेटा यूज कर पाएगा, अगर आप उन्हें क्लोज करोगे तो बैकग्राउंड में डेटा यूज नहीं कर पाएगा। तो अगर आप किसी भी ऐप के लिए बैकग्राउंड डेटा यूसेज को ब्लॉक करोगे तो उस ऐप के कारण बैकग्राउंड में कम बैटरी यूज होगी। अब बात करते हैं डिस्प्ले सेटिंग्स की। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, डिस्प्ले में, यहाँ पे है अडाप्टिव ब्राइटनेस, आपको इसे ऑफ करना है। अडाप्टिव का मतलब ऑटो ब्राइटनेस, ऑटो ब्राइटनेस मतलब कि आपके फोन में ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस कम ज्यादा होती रहेगी, लेकिन आपको ऑटो पे सेट नहीं करना है। आप मैन्युअली अपने फोन में जब चाहे तब ब्राइटनेस को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। इसके अलावा आपको अपने फोन में जितना हो सके उतना ज्यादा डार्क थीम का यूज करना है, तो आपको इसे ऑन करना है। अगर आप इसे ऑल the time use नहीं करना चाहते तो आपको शेड्यूल पे टैप करना है और यहाँ पे है सनसेट टू सनराइज, मतलब कि शाम होने पे आपके फोन में ऑटोमेटिकली डार्क थीम ऑन हो जाएगा और सुबह होने पे आपके फोन में ऑटोमेटिकली डार्क थीम ऑफ हो जाएगा। डार्क थीम का यूज करने पे बैटरी कम यूज होती है कंपेयर टू लाइट मोड। इसके अलावा अगर आप जाओगे बैक तो यहाँ पे है डिस्प्ले रिफ्रेश रेट, आपको इसे सेट करना है ऑटो पे। ऑटो पे सेट करोगे तो कंटेंट के हिसाब से आपके फोन में ऑटोमेटिकली रिफ्रेश रेट चेंज होता रहेगा अप टू 120 हर्ट्ज। अगर आपने सेट किया है 120 हर्ट्ज पे या फिर 144 हर्ट्ज पे तो आपके फोन में बैटरी ज्यादा यूज होगी, यहाँ पे लिखा गया है, इसलिए आपको सेट करना है ऑटो पे। ऑटो पे सेट करने पे भी आपका फोन काफी स्मूथ चलेगा, लेकिन उसके साथ साथ आपके फोन में बैटरी भी काफी कम यूज होगी। और यहाँ पे है स्क्रीन टाइम आउट, तो आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे सेट करना है 30 सेकंड या फिर 15 सेकंड। तो आप जितना ज्यादा टाइमर यहाँ पे सेट करोगे उतनी ज्यादा बैटरी यूज होगी आपके फोन में, इसलिए आपको सेट करना है 15 या फिर 30 सेकंड्स। दोस्तों तो ये थी वो 10 सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके Moto Edge 40 या moto edge 40 neo phone में। इसके बाद आपको अपने फोन में बैटरी बैकअप काफी बेहतर मिलेगा। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।